विल्कम टू सक्षिप करियर एक और गुड नियूज आ गगे है या कोंकाता के तरफ से थिक है जोained शां़ ciudad के लिए फार्म फीलप किया था ठीक है उनका गुड नियूज यह है कि टोटलальная फार्म पर अब धेंगे इस से पहले मैंने आप लोग को अभी रिलीज हुआ है उसके पहले आर्बी एहमदाबाद का वीडियो मैंने बनाया यदि आपने वीडियो सेक्शन में जाकर एहमदाबाद का नहीं देखा है तो उसको देख लीजीगा चलिए आरारबी को काता को देखते है सबसे पहले RTI मेरी fly क्या दिया है railway मंत्राले ने खुद यह data जारी किया है और यह बिल्कुल official है तो यहां जो railway ने अपनी data जारी किया है वो technician grade 3 ठीक है technician grade 3 और technician grade 1 को मिला कर data जारी किया गया है यानि अलग-अलग data नहीं जारी किया गया है तो यह देखिया RRB कोलकाता के तरफ से यह रिलीज हूँ रहा है अगर आप डेखेंगे RRB Railway Recruitment Board कोलकाता ठीक है यह यहां पर देखेंगे रिसीव डेट 17-4-2024 को रिसीव डेट था ठीक है यहनी कि 17 अप्रेल को और date of action यहनी कि 18-4-2024 को date of action लिया गया है इसमें क्या बताया गया है जो कि RRB कोलकाता का यहां पर देखेंगी कोलकाता का यह है देखेंगे यहां पर क्या रिलीज किया है यहां पर देख लेते हैं यहां पर देख लेते हैं अब बात आती है कि RRB कोलकाता में टेक्निसियन की टोटल पोस्ट कितनी आई आई थी और जिसमें 1,64,215 फार्म भरे गए तो चलिए उसको हम आफिसियल नोटिफिकेशन पर आप लोग को ले चलते हैं तो यहां पर हम आ गए हैं CEN 02-2024 की आफिसियल लेट्साइड आफिसियल नोटिफिकेशन में जिसमें आप देखेंगे नेमाफ यहां पर लिस्ट जारी कर लिए अब यहां पर देखेंगे टोटल फार्म फिलप कितना हुआ है तो वह हम यहां पर देख लेते हैं नीचे के साइड में दिया होगा देखेंगे टोटल टेकनिसेट घ्र वान सीम्ल यानि कि इसमें टोटल फार्म कितना था टोटल यहां पेशतर है ग्रेड्वर्न में ट departments टोटल चोवतर और ऐसे ही देखेंगे टोटल टेक्निसियन ग्रेट थर्ड जो कि इसमें 432 पोस्ट है अगर दोनों को मिला दे तो यहां टोटल 506 पोस्ट है जिसे फार्म कितना बढ़ा गया है अगर आप यहां पे देखेंगे एक लाख चौन सथ हजार दोसो पंद्रप फा यह जनरली डाटा जारी हुआ है अगर आप अलग अलग ट्रेड पे निकालेंगे ना तो अलग अलग हो जाएगी फिर एक लाख चौन सथ हजार दोसो पंद्र में टेक्निसियन फर्स्ट और थर्ड दोनों है तो इसमें थर्ड अलग निकलेगा फर्स्ट अलग निकलेगा तो आरार भी ने क्या किया है कि दोनों को मिला कर यहां पर डाटा जारी किया है ठीक है तो आपका केटेग्री वाइज ठीक है जैसे की केटेग्री जनरल ओबी सीस्ट के हिसाब से अलग-अलग हो सकती है और साथ में आपका टेकनिसियर फर्स्ट और टेकनिसियर थर्ड के अलग-अलग फार्म फीलप किये गया है तो उसकी भी डाटा के वज़से अलग-अलग हो सकते हैं ठीक है एक सीट पर आया हुआ है जो कि यहां पर इस बार कोलकाता जोन के लिए टेकनिसियन के लिए काफी ज्यादा यहां पर माना जाएगा कंपर्टीशन है क्योंकि आहमदाबाद में हमने निकाला था तो आहमदाबाद में अगर आप फिलप किया होंगे तो जनरली 241 फार्म भरे गये थे एक सीट के लिए यानि कि 241 कैंडिट एक सीट पर अमदाबाद में फाइट कर रहे हैं वहीं जनरली यहां पर देखा जाए कोलकाता जोन में तो 325 लड़के एक सीट के लिए फाइट करेंगे वह भी सिर्फ जनरल यहां पर यह निकाला गया है जनरली ठीक है मतलब समान दे तोर पे 325 कैंड इसमें अभी दोनों में देखा जाए तो कोलकाता वाला ज्यादा है 325 है और 241 एहमदाबाद भर आगे तो एहमदाबाद अभी इसके हिसाब से तो सेफ जोन है बाकी आगे आने वाले समय में हम डिसकस करते रहेंगे आरार भी से रिलेटेट सारी चीजों के बारे में यद आज के लिए वीडियो में नहीं थैंक्स फार वाटिंग दिस वीडियो में तब तक लिए जहिन